उत्राखंड के अल्मोडा में सरकार की जीरो टोलरेंस का आईना है अल्मोडा का जल सरस्थान क्राइम स्टोरी ने जब विभाग और सरकार को आईना दिखाया तो सरकार के विभाग के पास जनता के लिए बजट भी मिल गया और अधिकारियों ने अपना टैंक भी देख लिया और शायद विभाग के अधिशाशी अभियंता को ये तक भी मालूम नहीं था कि उनका टैंक कहा पर है और किस हाल में है खबर देखने के बाद मान्य जिला नयायद हीश ने ततकाल अपनी सूझ भूस से विभाग के अधिकारियों को नयायाले में तलब होने का आदेश दिया है मान्य नयायद हीश ने इसे गंबीर लापरवाही और एक बड़ी समस्या मानते हुए विभाग को तलब होने का नोटेस भी जारी गिया बड़ी बात ये है कि मान्य नयायद हीश ने भी समझा कि इस लापरवाही से शहर को भारी नुकसान हो सकता है इसी कारण उन्होंने भी जनता की स्वास्ते सुरक्षा को देखते हुए विभाग को तलब किया है जल संस्थान के अधिकारियों ने अपनी लापरवाही को चुपाने के लिए नोटेस मिलते ही टैंक के ढखकन और टैंक की मरमत भी शुरू कर दी है विभाग ने जो काम 24 घंडे के अंदर कर दिया उसके लिए आज बजट कहां से आया लेकिन कोई पूछने वाला तक नहीं है यदि विभाग के पास बजट था तो आज तक आम जनता के साथ खिलवाट क्यों किया जा रहा था क्राइम स्टोरी के लिए अलमोडा से कपिल मलोतरा की रिपोर्ट धकनों को धका गया है तो मैं कहना चाहूंगा कि अगर ऐसे ही क्राइम स्टोरी ये बार बार ऐसे ही जुलनत मुद्दों को अगर उठाते रहे कि तो निश्ची ती किस पूरे समाज का और अलमोडा के छेत्रवासियों का हला होता रहेगा और जो भी मुद्धिपत्य और ज जनता के साथ इस खबर को देखने के बाद माननी न्याले जिला जजज ने ततकाल प्रभाव से जल संस्तान के अधिशाशी अभियंता और जीम को अपने वहाँ तलब होने के आदेश जारी किये जिस आदेश को मिलते साथ पूरे विभाग में हड़कम मच गया इस हड़कम लखने वाली बात ये है कि आज भी जो ताले जड़े जा रहे हैं उसके ढखकन आज भी सड़े हुए हैं क्या ये लापरवाही किसी को नजर आएगी क्या विभाग इस छोटी सी लापरवाही के बात सुधरने का नाम लेगा कपिल मलोत्रा क्राइम स्टोरी अलमोडा